दोस्तों, अगर आप भी stake app me deposit करते थे और डिपॉजिट करते टाइम आपके मोबाइल स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता था, तो दोस्तों फाइनली हमारे लिए stake app की तरफ से गुड न्यूज आई है। वो ये है कि stake app ने अपने इंडियन यूजर्स के लिए आईएनआर वाला जो मेथड था उसे यहाँ पर लॉन्च कर दिया। मतलब कि यहाँ पर आप आईएनआर में अपनी जो पेमेंट है, मतलब कि यहाँ पर आप आईएनआर में डिपॉजिट कर सकते हो, भले अपने यूपीआई से, नेट बैंकिंग से, वही बड़ी आसानी से। भले आपका जो अकाउंट है वो वीआईपी लेवल हो या ना हो, तब भी यहाँ पर आप बड़ी आसानी से आईएनआर वाले मेथड से यहाँ पर आप डिपॉजिट कर सकते हो, भले आपका यूपीआई हो, भले यहाँ पर आपका नेट बैंकिंग हो। तो दोस्तों किस तरीके से यहाँ पर आप इसमें डिपॉजिट करोगे, किस तरीके से यहाँ पर आप अपना यूपीआई मेथड या फिर अपना नेट बैंकिंग यहाँ पर आप जोड़ोगे, इस सारी चीज दोस्तों मैं आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ, वो भी डिटेल के साथ। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक एकदम कंप्लीटली वॉच कर लेना, तभी दोस्तों यहाँ पर आप लोग समझ पाओगे किस तरीके से यहाँ पर आपको stake app me deposit करना है, वो भी आईएनआर वाले मेथड से। तो दोस्तों बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि मैं आपको एकदम स्टार्टिंग से बताने वाला हूँ, मतलब कि एकदम बेसिक लेवल से, कि जब भी दोस्तों यहाँ पर आप stake app me deposit करते थे और डिपॉजिट करते टाइम आपके मोबाइल स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता था, तो किस तरीके से यहाँ पर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। सिंपली दोस्तों मैंने इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाकर आप लोग टोटली लॉगिन कर लेना। जैसे दोस्तों लॉगिन कर लोगे, आपके मोबाइल स्क्रीन पर दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों किस तरीके से यहाँ पर आपको आईएनआर वाले मेथड से यहाँ पर आपको डिपॉजिट करना है, चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। सिंपली दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है, ऊपर यहाँ पर आपको वॉलेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। जैसे दोस्तों आप उसके ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे नीचे की तरफ, एक डिपॉजिट का दिखाई दे रहा होगा, एक विड्रॉ का, एक बाय क्रिप्टो, और चौथे नंबर पे यहाँ पर आपको टिप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको डिपॉजिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक कर दोगे, आपके सामने फिर से दोस्तों दो तरीके के ऑप्शन आ जाएंगे। एक आ जाएगा क्रिप्टो का, नीचे यहाँ पर आपको उसका स्कैनर दिखाई दे रहा होगा, दूसरे नंबर पर यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा लोकल करेंसी का। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको लोकल करेंसी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उसके ऊपर क्लिक कर दोगे, यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा आईएनआर, मतलब कि इंडियन रुपी। नीचे दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ रहा होगा डिपॉजिट का। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ गया है। अब दोस्तों यहाँ से जो वीडियो थोड़ी सी सीरियस हो जाती है, तो वीडियो को यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखना, स्किप वगैरह मत करना, वरना यहाँ पर आप कोई ना कोई प्रोसेस भूल जाओगे, जिससे यहाँ पर आपको जो पेमेंट होगा वो यहाँ पर सही तरीके से डिपॉजिट नहीं हो पाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है, जहां पर कि आप लोग क्लियरली देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने दो तरीके के ऑप्शन आ रहे होंगे, एक आ रहा होगा यूपीआई का और नीचे दोस्तों यहाँ पर आपके सामने आ रहा होगा नेट बैंकिंग का। सिंपली दोस्तों यहाँ पर मैं आपको यूपीआई से करके दिखाऊंगा, क्योंकि काफी सारे जो लोग हैं वो यहाँ पर यूपीआई से पेमेंट करेंगे। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ऑलरेडी तो पहले तीन तरीके के ऑप्शन आ रहे होंगे, एक आ रहा होगा पाँच सौ का, दूसरा आ रहा होगा पाँच हज़ार का, तीसरा आ रहा होगा तीस हज़ार का। सिंपली दोस्तों यहाँ पर मैं पाँच हज़ार वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर मैं डिपॉजिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, मेरे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यही इंटरफेस आपके सामने भी आ जाएगा। अभी तो यहाँ जैसे कि यहाँ पर प्लीज वेट का दिखाई दे रहा है और यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ गया, जहां पर कि सबसे पहले तो आपके सामने आ रहा होगा ट्रांजैक्शन आईडी और उसी के बगल में यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये दिखाई दे रहे होंगे। नीचे यहाँ पर आपको टाइम दिखाई दे रहा होगा कि इतने टाइम के अंदर, मतलब कि एक तरीके से तीन मिनट के अंदर यहाँ पर आपको पेमेंट वगैरह कर देनी है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको scan Q R code your P S P और दोस्तों यहाँ पर आपको pay using below UPI apps, जहाँ पर कि आपको यूपीआई दिखाई दे रहा होगा, फोन पे दिखाई दे रहा होगा, जी पे दिखाई दे रहा होगा, साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको पेटीएम दिखाई दे रहा होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग ये सोच रहे होगे कि भाई मैं यहाँ पर फोन पे से कर देता हूँ, गूगल पे से कर देता हूँ या फिर पेटीएम से कर देता हूँ, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि ये वाला जो ऐप है वो अभी यहाँ पर डायरेक्ट इनसे कनेक्ट नहीं हो पाए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर आप अपने किसी दूसरे मोबाइल से या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आप चले जाना पेटीएम वगैरह या फिर गूगल वगैरह पर डायरेक्ट ऐप के अंदर, और फिर दोस्तों यहाँ पर आप इसे स्कैन करके तब यहाँ पर आप पेमेंट करना। क्योंकि दोस्तों अभी क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैंने इस पर यहाँ पर करीबन 200-300 रुपये जो थे, मतलब कि 500 रुपये यहाँ पर मैंने डिपॉजिट कर रहे थे, लेकिन वो दोस्तों यहाँ पर स्टक हो चुके हैं, मतलब कि वो यहाँ पर प्रोसेस में तो जा चुके हैं, मतलब कि मेरी तरफ से तो यहाँ पर पेमेंट कर चुका है, लेकिन जो stake app है उसमें अभी तक ये पैसे नहीं आए। लेकिन उसके बाद जब मैंने यहाँ पर सिंपली ये वाला जो क्यूआर कोड था उसे यहाँ पर मैंने स्कैन किया, तब दोस्तों मेरी जो पेमेंट थी वो ऑटोमेटिकली मेरे ऑटोमेटिकली दोस्तों मेरे अकाउंट के अंदर आ चुकी थी। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि जब भी यहाँ पर आप आईएनआर वाले मेथड से यहाँ पर आप पेमेंट करोगे, भले आपका जो अकाउंट है वो वीआईपी लेवल हो या ना हो, तब भी दोस्तों यहाँ पर आपको जो अमाउंट होगा वो यहाँ पर डिपॉजिट हो जाएगा अगर यहाँ पर आप लोग स्कैन करके पेमेंट करते हो। लेकिन दोस्तों अगर वहीं यहाँ पर आप यूपीआई से करते हो या फिर फोन पे या फिर गूगल पे या फिर पेटीएम वगैरह से करते हो, तो यहाँ पर आपकी जो पेमेंट होगी वो डेफिनेटली, मतलब कि 99% तो यहाँ पर मैं श्योर हूँ कि आपकी जो पेमेंट होगी वो यहाँ पर स्टक हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों जितने भी यहाँ पर आपको ऐप दिखाई दे रहे हैं ये डायरेक्ट अभी से कनेक्ट नहीं हुए, क्योंकि दोस्तों गवर्नमेंट ने अभी इस चीज़ को यहाँ पर लीगल नहीं कर दिया। आपको भी पता है कि एक तरीके का गैम्बलिंग ऐप है और गैम्बलिंग तो जो चीज़ है वो यहाँ पर इंडिया के अंदर बैन हो रखी है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर आप लोग स्कैन करके कर लेना, जिससे होगा क्या कि यहाँ पर पेटीएम जो वो डायरेक्ट इनसे कनेक्ट भी नहीं हो पाएगा और आपकी जो पेमेंट होगी वो डायरेक्ट stake app के अंदर चली जाएगी। वो भी दोस्तों अपने आईएनआर वाले मेथड के अंदर, भले आपका जो अकाउंट है वो वीआईपी लेवल हो या ना हो, तब भी यहाँ पर आप बड़ी आसानी से stake app के अंदर बड़ी आसानी से यहाँ पर आप डिपॉजिट कर पाओगे। तो दोस्तों I hope आपको पता चल चुका होगा कि किस तरीके से यहाँ पर आप stake app में डिपॉजिट करोगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको कोई डाउट या कंफ्यूजन आ रहा है तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं यहाँ पर हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। बाकी दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।